नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो कि एसएससी ने अपना एग्जाम कैलेंडर रिलीज़ कर दिया है। आप सभी के लिए खुशखबरी है कि जितने भी लोगों के फॉर्म में गलती हुई थी पिछली बार, या किसी भी तरीके से जिनका एडमिट कार्ड नहीं आया था, या फिर किसी भी कारणवश उनकी तैयारी के कारण उनका एग्ज़ाम रह चुका था सीजीएल का और उनको मौका नहीं मिल पाएगा मेंस में बैठने का, ठीक है दोस्तों, या प्री भी उनका एग्ज़ाम नहीं हुआ किसी भी कारणवश, तो उनके लिए एक अच्छा मौका है आपका। 2023 के अंदर काफ़ी वैकेंसीज आएंगी और अच्छी का, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज आएंगी सभी डिपार्टमेंट के अंदर। लगातार सभी एग्जाम्स की डेट आ चुकी है, फॉर्म की डेट आ चुकी है और एसएससी पूरी रफ्तार में है। जिस तरीके से एसएससी काम कर रहा है, लग रहा है कि एक साल के अंदर आप सभी को जॉब मिल जाएगी। लगातार मेहनत करते रहिएगा और लगे रहिएगा, ठीक है दोस्तों। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब से अपडेटेड सभी तरह की इन्फॉर्मेशन हमारे इस चैनल के माध्यम से आपको लगातार दी जा रही है। तो चलिए बात करते हैं। देखिए अभी आपका जो ये आपका कांस्टेबल वगैरह के एग्जाम थे, जो जीडी वगैरह के थे, उनकी डेट ये 27 अक्टूबर 2022 को आ चुके हैं, आपको पता है कि। और आपको अभी सीएचएसएल चल ही रहा है, जिसकी लास्ट डेट 4 जनवरी 2023 लिखा हुआ है, लेकिन जहाँ फॉर्म है वहाँ यहाँ 5 जनवरी लिखा है, वहाँ 4 जनवरी लिखा हुआ है। तो आप अगर आपने अभी फॉर्म फिलअप नहीं किया तो आप जल्दी फॉर्म फिलअप कर लीजिए आजकल की डेट में ही, ठीक है दोस्तों। उससे अगला देखिए जो एमटीएस है उसकी जो डेट दिखा रहा था पहले कैलेंडर के अंदर, उसमें 25 जनवरी थी आई थिंक, ठीक है दोस्तों। लेकिन अब जो है ये आपका एमटीएस का, अभी एमटीएस का एग्जाम आपके सामने आएगा और वो भी टेंथ बेस पर रहता है ये, ठीक है। जिसने भी दसवीं की है किसी भी स्ट्रीम से, साइंस आर्ट जो भी आपके पास सब्जेक्ट रहे होंगे, तो बस आपकी टेंथ क्लास पास होनी चाहिए आप, उसके लिए आप जो है सत्रह जनवरी 2023 से फॉर्म फिलअप करेंगे एमटीएस के, और सत्रह फरवरी 2023 तक ये फॉर्म चलेंगे। उसके बाद आपका फेज़ इलेवेंथ का आएगा, जिस तरीके से फेज़ के अंदर सभी काफ़ी वैकेंसीज होती हैं, इसमें भी एसएससी डिपार्टमेंट होता है, जब फॉर्म आएगा डिटेल में बात कर लेंगे। इसमें सभी लोग भर सकते हैं इसमें भी। और ये चौबीस फरवरी देखिए, ये मैंने जो है सबसे ज़्यादा जो सीजीएल है 2023 का, वो आपका जो जो जिसके फॉर्म आएंगे एक अप्रैल 2023 को फॉर्म आ जाएंगे और एक मई 2023 तक आपके फॉर्म चलेंगे, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आपके देखिए सीजीएल के साथ साथ आपके फिर सीएचएसएल के भी फॉर्म आ जाएंगे नौ मई से। तो काफ़ी अच्छा टाइम है, जिनको ये लगता होगा कि एकदम से फॉर्म आ गए, एकदम से नहीं आए, काफ़ी अच्छा। अभी तो अप्रैल के भी तीन चार महीने हैं और उसके बाद फिर एग्जाम की डेट भी आपकी करीबन मई जून के अंदर, जून जुलाई के अंदर है, तो छः महीने हैं, काफ़ी अच्छी आराम से तैयारी हो सकती है। अगर आपको कोई सब्जेक्ट भी नहीं आता तो उस सब्जेक्ट पर भी आप आराम से कमांड कर सकते हैं, बिल्कुल अच्छी तरीके से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। आपको लगता है तो कहीं ऑनलाइन कोर्स परचेज कर लीजिएगा या कहीं कोचिंग लगा लीजिएगा, जैसे भी आपको ठीक लगे अपने आप को बेहतर करने के लिए आप हर एक तरीके का यूज कीजिएगा। उसके अलावा फिर एमटीएस आ जाएगा, ये चौदह जून से आ जाएगा। फिर ये सब इंस्पेक्टर है दिल्ली पुलिस के अंदर, और फिर ये जूनियर इंजीनियर, स्टेनोग्राफर। अगर स्टेनोग्राफर आपको नहीं आती तो आप बिल्कुल सीख लीजिएगा अक्टूबर नवंबर में, तो प्री एग्जाम होगा और उसके बाद मेंस भी होगा, यानी कि आपके पास एक साल का टाइम है, आराम से आप स्टेनो सीख करके इसमें जॉब ले सकते हैं, ठीक है दोस्त। तो अगर स्टेनो आपको नहीं आती, स्टेनो आप सीख लीजिएगा। जूनियर ट्रांसलेट है, इसका तो कोर्स करना पड़ता है आपको, ट्रांसलेट वगैरह आपको आना चाहिए।
तो ये आपकी कुछ वैकेंसीज हैं, स्पेशली देखिए जो पुरानी वैकेंसीज पड़ी हुई थी काफ़ी सालों की 2018-19, ये सब जो है यूडीसी ग्रेड डिपार्टमेंटल के अंदर ये सब जो है वैकेंसीज इस बार आपको देखने को मिलेंगी, जो भी, क्योंकि 2000 आपको पता है कि 24 के अंदर आपके इलेक्शन है तो वैकेंसीज तो काफ़ी आएंगी। अभी एसएससी में भी है, रेलवे में, रेलवेज़ में भी वैकेंसीज आएंगी और बाकी अदर डिपार्टमेंट में भी वैकेंसीज आएंगी। ठीक है दोस्तों, तो काफ़ी अच्छा मौका है तैयारी करने का और काफ़ी फॉर्म इस बार आएंगे, ज़रूर आप देखने का। 2024 तक लगातार फॉर्म की संख्या बहुत ज़्यादा आपके सामने मिलेंगी, तो इसलिए तैयारी में आप लगे रहिएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये सब चीज़ें देख लीजिएगा आप। ये फिर आपका स्टेनोग्राफर का आ जाएगा। तो ये करीबन करीबन सभी एग्जाम इसमें लगातार आपके आ रहे हैं, तो इसमें आप लगातार तैयारी में लगे रहिएगा और बाकी जो भी आपका डाउट्स होगा तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से एसएससी का कैलेंडर है, 2023 का पूरा कैलेंडर उन्होंने दे दिया है। तो 2023 के अंदर जितने भी फॉर्म आएंगे लगातार एक ही तैयारी से सभी फॉर्म आपके निकल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो एक तैयारी कीजिएगा और लगभग आपको चार ही सब्जेक्ट पर फोकस करना है। उसमें रीजनिंग, ठीक है, बिल्कुल भी हल्के मत लेकर के चलना कि आती है, लगातार प्रैक्टिस करोगे तभी बेटर होगा। उसके बाद मैथ, मैथ में दोनों मैथ, अरिथमेटिक भी प्लस एडवांस भी दोनों आपको करने हैं। उसके बाद इंग्लिश और उसके बाद जीके, जीके में भी करंट स्टेटिक्स सब कुछ आपको पढ़ना है और ओवरऑल जीके, कंप्लीट जीके, ये चारों सब्जेक्ट आप अपने बेटर कर लो, बिल्कुल आपको सिलेक्शन मिल जाएगा। ठीक है, इन चारों ही सब्जेक्ट को आपको, आपको उनका निचोड़ करना है। ठीक है दोस्तों, बाकी बस इस वीडियो में इतना ही कहना चाहेंगे। धन्यवाद दोस्तों।